अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to Ayesha medical education. आज इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं चैप्टर फाइव back, जिसमें हम सबसे पहले देखेंगे surface landmarks. ठीक है, ये हमारे पास back है और उसमें कौन-कौन से surface landmarks आ रहे हैं वो हम लोग स्टडी करेंगे। प्रीवियस वीडियोस में हम लोगों ने एक्सिला जो है चैप्टर फोर उसको कवर किया है। उसके अलावा मैंने जो है बोन्स, उनके वाइवा क्वेश्चंस, उनकी वीडियोस भी अपलोड की हैं। ठीक है, तो आज हम चैप्टर फाइव स्टार्ट करने जा रहे हैं back. ठीक है, सबसे पहले देख रहे हैं surface landmarks, जिसमें आ रहा है हमारे पास सबसे पहले स्कैपुला। फ्लैश की वजह से ये नज़र नहीं आ रहा होगा, बट ये मैंने स्कैपुला लिखा है। ठीक है, back को हम लोग देखें, ये हमारे पास क्या है back, तो उसमें क्या नज़र आता है हमारे पास, ऊपर देखो तो ये स्कैपुला पोस्टीरियर साइड पे नज़र आता है। ठीक है, ये कहाँ प्रेजेंट होता है, at the posterolateral aspect of the upper thorax. Mean जो थोरेक्स, थोरेक्स है, थोरेसिक रीजन है, उसका जो अपर पोस्टीरोलैटरल एस्पेक्ट है वहाँ पर हमारे पास क्या, कौन सी बोन प्रेजेंट होती है, स्कैपुला। ठीक है, and it extends from second to seventh rib. कौन सी रिब जो है वो थोरेसिक रिब्स हैं। सबसे पहले आते हैं हमारे पास सर्वाइकल वर्टिब्रास, उसके नीचे आते हैं हमारे पास ल-, उसके बाद हमारे पास स्टार्ट हो जाते हैं थोरेसिक। ठीक है, जो रिब्स होती हैं वो कौन से वर्टिब्रा के साथ अटैच होती हैं, थोरेसिक वर्टिब्रा। ठीक है, सो रिब्स की बात हो रही है, तो जो सेकंड से सेवन्थ रिब है उनके दरमियान में हमारे पास स्कैपुला आ रहा होता है। ठीक है, यहाँ पे कहीं पे होगी फर्स्ट रिब। ठीक है, यहाँ पर कौन ख़त्म होगा, सी एट जो वर्टिब्रा है। ठीक है, यहाँ पे सेकंड रिब है और यहाँ पे क्या है सेवन्थ रिब। सेकंड से सेवन्थ के दरमियान आता है हमारे पास स्कैपुला। ठीक है, ये थी स्कैपुला की एक्सटेंशन। उसके बाद हमारे पास आती है जो, अ, surface landmarks है, उसमें आती है हमारे पास एट्थ रिब। ठीक है, एट्थ रिब कहाँ होती है, just below the inferior angle of the scapula. Scapula का ये क्या है हमारे पास इंफीरियर एंगल है। ठीक है, ये वाला एंगल है और इसके बिलो बिल्कुल जो है वो को-, कौन प्रेजेंट है, एट्थ रिब। ठीक है, अ, सेकेंड रिब से सेवन्थ रिब तक आ रहा था स्कैपुला और उसके बिलो है एट्थ रिब, जिसको हम लोग पल्पेट भी कर सकते हैं। ठीक है, बिल्कुल स्कैपुला के इंफीरियर बॉर्डर के नीचे जो रिब होगी वो हमारे पास होगी एट्थ रिब। ठीक है, नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास इलियक क्रस्ट। इलियक क्रस्ट क्या है, ये हमारे पास क्या है, पेल्विक बोन है। back पे क्या होती है, पेल्विक बोन। ठीक है, पेल्विक बोन में क्या होती है हमारे पास थ्री पार्ट्स होते हैं, इलियम, ईशियम, प्यूबिस। ठीक है, जो इलियम है, इलियम बोन है, उसकी क्रस्ट होती है, ये क्रस्ट है। ठीक है, उसको बोलेंगे इलियक क्रस्ट। इलियक क्रस्ट में आने, नेक्स्ट आता है हमारे पास A S I S, P S I S. A S I S होता है एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन। ठीक है, इस, इसी तरह होता है posterior superior iliac spine. Mean जो इलियक क्रस्ट है उसके जो एंटीरियर पार्ट है वो क्या होगा, एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन, और जो उसका पोस्टीरियर होगा वो क्या होगा, पोस्टीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन। ठीक है, ये हमारे पास क्या होगा इलियक क्रस्ट का एंटीरियर सुपीरियर, ठीक है, ए एस आई एस होगा, और ये क्या होगा, पी एस आई एस। ठीक है, posterior superior iliac spine.
नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास सैक्रम। सैक्रम बोन जो है ये मतलब वर्टिब्रा है, वो सैक्रल वर्टिब्रा वो क्या बना रहे हैं, सैक्रम बोन, ठीक है। ये हमारे पास सैक्रम आ रही है और ये कहाँ होती है, between the right and the left dimples. ये क्या बन रहे हैं, डिम्पल्स यहाँ पे बनते हैं, ग्लूटी आइज होती हैं, मीन छोटे छोटे फोरामेन होते हैं सैक्रम बोन में, ठीक है, जिसकी वजह से क्या बनता है, हमारे बटक्स के बिटवीन क्या बन रही होती हैं, ग्लूटी आइज बन रही होती हैं, ठीक है। तो ये जो सैक्रम बोन है ग्लूटी आइज के दरमियान प्रेजेंट होती हैं and three sacral spines are palpable. Mean जो तीन सेक्रल स्पाइंस हैं वो यूजुअली पाल्पेबल होती हैं, ठीक है। उसकी पोजीशन भी हमें पता चल गई कि back में जो सैक्रम है वो ग्लूटी आइज सॉरी डिम्पल्स के दरमियान है, ठीक है। ये जो फोरामेन है ये सैक्रम बोन की ग्लूटी आइज हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास कॉक्सिक बोन। कॉक्सिक बोन बिल्कुल जो है वो एंड पे प्रेजेंट होती है, जो थोड़ी सी कर्व्ड भी होती है, उसको हम लोग टेल बोन भी कह लेते हैं, ठीक है। It lies between the two buttocks. ये क्या है हमारे पास, ये बटक्स हैं, ठीक है, ये बटक्स हैं और इनके दरमियान एंड पे क्या होगी, कॉक्सिक्स, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हमारे पास सिक्स लैंडमार्क क्या है, स्पाइंस का। स्पाइंस कौन सी वर्टिब्रा की स्पाइंस होती हैं, सपोज ये वर्टिब्रा है, ठीक है, उसका जो एक्सटेंडेड सा पार्ट होगा पीछे को वो होगी उसकी स्पाइन, ठीक है। ये स्पाइन है। हम हम देखेंगे कि स्पाइंस कौन कौन सी, किस किस वर्टिब्रा की स्पाइंस जो है वो back पे पाल्पेबल होती हैं। मीन यहाँ पर ऐसे हम लोग पल्पेट करेंगे तो हमें फील हो जाएंगी, ठीक है। सबसे पहले हम देखेंगे सेवन्थ सर्वाइकल, जो सर्वाइकल वर्टिब्रा है सी वन से सी एट तक, जो उसकी सेवन्थ सर्वाइकल वर्टिब्रा होता है ना, उस वो कहाँ प्रेजेंट होता है, उसकी स्पाइन, उसकी क्या स्पाइन, ठीक है। हम स्पाइन की बात कर रहे हैं, मीन एक्सटेंडेड सा जो पार्ट होता है, बोनी रिज सी होती है, वो स्पाइन होती है at the root of neck. Mean हम यहाँ पे पल्पेट करेंगे, खुद हम अपने पल्पेट भी कर सकते हैं, back पे काफ़ी रिज सी होती है सबसे प्रोमिनेंट, ठीक है। सी सेवन की यहाँ पर होगी, रूट ऑफ नेक पे बिल्कुल यहाँ पर हमें सबसे प्रोमिनेंट रिज जो होगी, बोनी मतलब उभार सा होगा, वो किसका होगा, सेवन्थ सर्वाइकल वर्टिब्रा की स्पाइन का, ठीक है। उसके अलावा है टी थ्री स्पाइन, मीन जो थोरेसिक वर्टिब्रा है थर्ड वाला, उसकी स्पाइन को भी हम लोग पल्पेट कर सकते हैं, वो कहाँ पे होती है, at the root of the spine of scapula. ये हमारे पास स्कैपुला और ये होगी उसकी स्कैपुला की स्पाइन। सो यहाँ पर रूट है उसका, ठीक है। यहाँ पर क्या होगी, इसके बिल्कुल अलोंग यहाँ पर होगी हमारे पास टी थ्री। ये सेकंड रिब थी ना, मीन यहाँ पर क्या था, टी टू, टी टू के साथ ही तो सेकंड रिब अटैच होती है। यहाँ पर होगा टी थ्री, टी थ्री यानी थर्ड जो थोरेसिक वर्टिब्रा है उसकी स्पाइन बिल्कुल जो root of the spine of scapula है उसके अलोंग होगी और हम उसको पल्पेट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है एल फोर स्पाइन यानी जो लंबर वर्टिब्रा है, फोर्थ लंबर वर्टिब्रा, उसकी स्पाइन को हम लोग पल्पेट कर सकते हैं कहाँ पर, at the level of iliac crest. Mean ये दोनों क्या हैं, इलियक क्रस्ट हैं, ठीक है। यहाँ पर इनके बिटवीन क्या आ रही है, यहाँ पर किसकी स्पाइन होगी, एल फोर की, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास S two second sacral vertebra की स्पाइन, वो कहाँ होती है, at the level of the posterior superior iliac spine. This is the posterior superior iliac spine, this is anterior superior iliac spine. जो पोस्टीरियर होती है वो थोड़ी सी बिलो होती है, ठीक है। उनके दरमियान में आ जाएगा किसकी स्पाइन आएगी, एस टू की, ठीक है, एस टू की, सेकेंड सैक्रल की। नेक्स्ट आता है हमारे पास external occipital protuberance. External occipital protuberance जो होती है ना हमारे पास क्या होती है, एक बोनी रिज सी होती है, स्कैल्प के पोस्टीरियर साइड पे प्रेजेंट होती है। हम एक्सटर्नल क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि एक इंटरनल भी होती है, एक एक्सटर्नल भी होती है। एक्सटर्नल जो होती है वो स्कैल्प के बाहर वाली साइड पे पीछे ये वाली है external occipital protuberance, bony ridge होगी स्कैल्प पे, ठीक है। सो, इसके जो अलोंग है क्या होती है, सुपीरियर न्यूकल लाइंस भी होती है। मीन जो एक्सटर्नल ऑक्सीपिटल प्रोट्रूबरेंस है उसके साइड बाय साइड कुछ लाइंस होंगी जिसको बोलते हैं सुपीरियर न्यूकल लाइंस, ठीक है। These are the superior nuchal lines and this is the external occipital protuberance, this is the back of the scalp, ठीक है। मीन पूरा back में ही आ रहा है ना, तो स्कैल्प की back को भी देखेंगे। ये थी हमारे पास surface landmarks, यहाँ से भी मैं बता देती हूँ, ये है स्कैल्प की back है और ये दरमियान में क्या है, एक्सटर्नल ऑक्सीपिटल प्रोट्रूबरेंस, ये मीडियन प्लेन में होती है, ठीक है, बिल्कुल मिड में आ रही है, कहीं पे साइड पे नहीं है, ठीक है। उसके अलावा ये क्या है, सुपीरियर न्यूकल लाइंस है ये साइड पे, ठीक है। ये वर्टिब्रा की प्रोमिनेंसेस हैं जो हमने यहाँ पे देखी हैं, किस किस की देखी है, सेवन सर्वाइकल की, टी थ्री की, एल फोर की एंड एस टू की, ठीक है। ये थे हमारे पास स्कैपुला, ये थी एट्थ रिब जो कि इंफीरियर एंगल ऑफ स्कैपुला के बिलो प्रेजेंट है, ठीक है। ये ट्वेल्थ रिब है। उसके अलावा हम लोगों ने सैक्रम बोन को देखा, कॉक्सिक को देखा, बटक्स को देखा और टी ट्वेल्व स्पाइन को देखा, ठीक है। ये थे हमारे पास surface landmarks of back. If you understand the video so please like, share and subscribe the channel. Thanks for watching.